हेलो स्टुदेंट तोडे वी विल डिस्कस अबाओ कोलाइड और टिंडल एफेक्ट एंड यह सम्कॉलाइड शोलुशन विद कोलाइड पाटिकल्स अब सबसे पहले लेस्ट विल नो अब वाओ इस कोलाइड तो कोलाइड आर होमोजीनियस नौन क्रिस्टलाइड सबिस्टे चया णेक्रट हैंट कोलाइड नौन क्रिस्टलाइड सबीस्टेंसयल ओलैक्री किस्टनाइड लिविस माइक्रूइस्टकॉपिक हता है कर्टिमिभिंव ंटार्टिकल्स होता है दोर्टेंग विकश्ट्रेंड कर Дazz होता है जिसमें large number of molecules क्या होते हैं जुड़े होते हैं तो इस particles को या इस type का जो हमारा mixture बनता है उसको हम बहुते हैं collide अगला the types of mixture it is based on their shape size पे depend करता है तो types of mixture based on particle size particle size पे depend करता है collide तो कौन से particle होते है solution है और फिर उसका part is suspension suspension का part है हमारा collider solution अब collider solution collide से बना होगा that type of solution which is made about with the help of collide is called collider solution solution हमने पढ़ लिया कि two or more substances combine together they form always a solution which is enhance when particles are moving surrounds some of the gaping between them rest of the particles are goes down when undisturbed they are called suspension तो यहां पर हमने solution और suspension दो टॉपिग यहां पर हम discuss कर चुके हैं already दोनों फिर से आपको मैंने बता दिया let's we discuss about collider solution तो collider solution क्या होता है तो collider solution और दो solution which is made about to collide जो क्या होते हैं को लाइड से बनते हैं उन्हें हम बहुते हैं को लाइडी solution तो collider solution is a mixture in which the substances are regular suspended in the fluid जब regularly क्या होगा suspend किया जाएगा जैसे हमारा है तिकिया हमने किसी जो फोम निकला तो वो क्या है रेगुलर्ली हमने उसको रह्म किया तो क्या हुआ फोम बना धेर सारा स्लैक बन करके निकला जहाग बन के निकला तो उस टाइप का जो हमें जो सोन होता है अब वही नहीं एक्जाम्पल कि जो सोन होता है उस तो हम उसे ही बोल देते हैं को लाइडल सोल्यूशन तो यह को लाइडल सोल्यूशन जैसे हमारा ब्लड भी है एक टाइप आफ को लाइडल सोल्यूशन ही है इसको मठ देते हैं जैसे फोम भी हो सकता है इमल्शन सोल्यूशन धूल होती है तो दो तैप से होता है हमारा और वाटर वाटर इन वाटर वाटर नौ चिहां पर जो सुल्यीशन तयार हो रहा है वो क्या है कोलाइडी सलूइशन यह जैसे हम टेल में पानी की मात्रा क्या कर दें तो क्या स्वेशन ही यह लेकिन अब उसकेस में क्या है और नीन वाटर and water in oil two types oil in water excess amount of water and little bit amount of oil तो हम उसको बोलते है oil in water solution that is called colliding solution और दूसरा जो हमारा type है what water in oil तो water in oil में excess amount of oil and minimum amount of water that is called colliding solution जैसे डेर सारा किसी भी pot में ले लिजे तेल और उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजे तो आपको solution तो बनेगा आप मिक्स करिए लेकिन आप देखोगे जो medium होगा जो medium होगा उस पे जो उसके साथ में मिलाया जाए वहाँ होगा that means वो दोनों हमें क्या होगी दिखाई देगी एक दूसरे oil पर पानी ट्रेवल करता हुआ दिखाई देगा तो ऐसे solutions को हम बोलते हैं collidal solution आप आते हैं टिंडल effect के टिंडल effect क्या है तो जो dense forest reason होता है जब sunlight comes out की sunlight उसमें गिरती है dense होता है देट मिन बिल्कुल ऐसे close होता हुँ उनकी बीज बीज से या कोई एक पोर pot लेगी जो उसमें छोटे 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 छे दो उसको क्या करिए sunlight के अगेंस्ट में करिए तो छोटे छोटे lights की क्या होता है लाइट ओब beam of light क्या होती है अलग अलग scattered हो जाती है तो इसको ही हम मुलते है tindal effect तो यहाँ पे tindal effect is the scattering of light जो फैलाव हो रहा है उसकी rays का sunlight का effect of light by particles in a collide or else particle in a very fine suspension this is called tindal effect अगर हम torch से वोशनी डालते हैं तो क्या होते है solution में solute की मातरा travel होती दिखती है suspend होता है वहाँ पे वो suspend होकर के ही उसके particles क्या होते है नीचे की तरफ जैसे ही motion करते हैं तो उस टाइप का जो effect वहाँ पे light के वज़ज़ से scattering of light के वज़ज़ से develop हो रहा है उसको हम बोलते है tindal effect जैसे हम test tube में लेने किसी solutions को और यहां से हम torch से sunlight को जैसे ही डालेंगे तो हमें यह क्या करेंगे मूव होते दिखाई देगे चलते हुए दिखेंगे तो अब यह किसके वज़ज़ हो रहा है scattering of light then it is called a tender effect अब अगला हमारा है for example के लिए यहां पर दिया हुआ है for easy for example it can observe when sunlight passes through the canopy of a density forest canopy of the density forest कने का मिन से जहां पे पेंड बिलकुल क्या हो घने हो घना जंगल हो और उसके पेंड क्या हो आपस में बिलकुल एदम क्या हो डैंसी हो डैक में के एदम crowded हो उसको जाती है तो उसको हम भोता है तो जैसे हम अभी तेल और पानी दोनों और और वाटर का एक्जाम्पल दे रहे थे तो अब वाइल जब वाइल इन वाटर है यानि एक्सस अमाउंट ऑफ वाटर अगर हम यहां एक पॉट के अंदर में पानी ज्यादा लें वाटर ले यहां पे ज्यादा और वाइल लें कम तो हमें ऐसे छोटे-छोटे मोलेकुलों सिस्पेक्ट क्य क्या करें डिसपर्स कंपोनेंटा जो वहां पर सोभ के सू रहा है आपने साथ में क्या हो जाता है क्या हो retrouver, मेढ़ना तरिबोल जाता है तो still should like component of their whites不是 इनकुलाईटCon that寄स ठेँ जो आई और एक में करता है को रहाने बनाता है वहीं क्या कर दाता है disparate first विए मेटेंट रहें points in ałość अब प्रन्ट एक असर्फिस्द suspended is known as dispersing medium यानि वो oil को घुलने वाला solvent क्या बोला जाएगा dispersing medium that means कि यहां पर water हमारा क्या है dispersing medium that type of component in which dispersed phase is suspended is known as dispersing medium और जो आपका solute होगा वो solute like component that is dispersed by particle in a collide to form collide is called dispersed phase तो यहां प्यां प्यां तो कुलाइट पाइड परीश हो गया let's move on another topic